Hello dear students, welcome to the channel hashtag study Vista 2021। और lecture number 1, lecture number 2 में हम 4.8 आर्टिकल्स तक कर चुके हैं चैप्टर नंबर 4 के। अब हम डिस्कस करेंगे इसके बचे हुए 3 आर्टिकल्स, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे इसके एग्जाम्पल्स। अब देखिए, आज हम सबसे पहला आर्टिकल क्या करेंगे, derivation of Hermite's polynomials from Rodrigues formula. बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हम क्या करते हैं, देखो रोड्रिगेज फॉर्मूला तो हम जानते ही हैं, हम प्रूव कर चुके हैं पिछले लेक्चर के अंदर। कुछ नहीं करना आपको, सारे Hermite's polynomials के ना वैल्यू निकाल लिए। उसके लिए आपको पता है एन को 0 रख देंगे तो एच नॉट की वैल्यू आ जाएगी, एन को 1 रख देंगे तो एच वन की वैल्यू आ जाएगी, एन को 2 रख देंगे तो एच टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एन को 3 रख देंगे तो एच थ्री एक्स की वैल्यू आ जाएगी, इस टाइप से, ठीक है। तो सभी वैल्यूज को पुट करते नहीं 1 आ जाएगा, ठीक है ना। तो सिंपल डेरिवेशन है। एच वन एक्स को पुट करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा, यानी कि जहाँ जहाँ एन है ना वहाँ वहाँ पुट कर दो 1 और उसको कर दो डेरिवेटिव और ये टू एक्स आ जाएगा। 1 two x, H two x आ जाएगा four x square minus two, H three x आ जाएगा eight x cube minus twelve x. Similarly we can show that H four x ये है, एच फाइव एक्स ये है, ठीक है। डेरिवेशन देखो Hermite's polynomial का हम पहले भी कर चुके हैं, लेकिन ये क्या है, रोड्रिगेज फॉर्मूला से Hermite's polynomials का डेरिवेशन। अब देखिए नेक्स्ट आर्टिकल है, ये तो बिल्कुल सिंपल था, जस्ट वैल्यूज निकालनी है आपको। आगे देखो another formula H N x के लिए एक और फॉर्मूला है जिससे आप एच एन एक्स की वैल्यूज को निकाल सकते हो या फिर एच एन एक्स को रिप्रेजेंट कर सकते हो, जिसकी फॉर्म में आप कह सकते हो। This can be represented as two raise to the power n into x, x E x P dot, मतलब एक्सपोनेंशियल, यानी कि ई की पावर के अंदर है ये चीज़ जो ब्रैकेट के अंदर है, यानी कि minus one by four D two by D x square, यानी कि डेरिवेटिव है x raise to the power n, ठीक है। अब देखो वी हैव, हमारे पास क्या है, सबसे पहले आप इसको सॉल्व करेंगे। वी हैव एक्सपोनेंशियल, इसका एक्सपोनेंशियल है यानी कि ई की पावर के अंदर है। अब आप जानते हो ई की पावर एक्स को आप किस टाइप से एक्सपेंड कर सकते हो, पिछले लेक्चर में बहुत अच्छे से समझा हमने। X raise to the power n divided by n factorial और n is equal to from 0 to infinity, इस टाइप से ना। अब देखो अगर ऐसा है तो आप इसको भी, यानी कि इसको x मान लो ना, इसने x की पावर n बताया है तो इसको n मान लो, यानी कि इसकी power n divided by n factorial और समेशन तो n से इन्फिनिटी होगा ही होगा। अब देखो जो एक्सपोनेंशियल इसकी वैल्यू है इसकी इंटू ई की पावर टू टी एक्स भी लिखा है इसने, ये भी हमें ध्यान रखना होगा। तो इसके साथ इसने ये लिख दिया ई की पावर टू टी एक्स। अब देखो अब आगे इसने क्या किया, माइनस वन, सबसे पहला काम इसने क्या किया, माइनस वन की पावर एन इसने बाहर ले ली, ओके। उसके बाद इसने क्या किया, minus one raise to the power n है, एन फैक्टोरियल है, कोई चेंज नहीं हुआ। One by two D by D x की पावर टू एन हो गई, यानी कि इसका भी, इसका भी स्क्वायर था और वन बाई टू का भी स्क्वायर था, तो इसने टू एन कर दी पावर और one by two D by D x लिख दिया and e raise to the power two t x.
अब आगे देखो, इसने इसको ओपन कर दिया अब तो two raise to the power two n हो गई और यहाँ पे इसका d two n divided by d x two n हो गई इन दोनों की पावर, क्योंकि ओपन कर दिया ना, और e raise to the power two t x ये तो है ही है। अब देखो ये सब है एज इट इज. अब इसने यहाँ क्या किया देखो, इसने इसका कर दिया derivative, two n th derivative, एक दो तीन डेरिवेटिव्स नहीं, टू एन तक, टू एन डेरिवेटिव कर दिए इसने इसके। तो क्या आएगा, ई की पावर देखो वो तो एज इट इज रहेगी रहेगी, चाहे आप कितने ही कर लो, लेकिन x के साथ जो है ना टू टी, उसकी पावर उतनी ही आ जाती है जितना इसका डेरिवेटिव है। ये आपको पता होगा, डेरिवेटिव का बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, प्लस टू से करते आ रहे हैं हम, ठीक है। ई की पावर एज इट इज और जो इसके साथ है ना टू टी, उसकी पावर वही हो जाएगी जो मतलब जिस ऑर्डर का हमने डेरिवेटिव किया तो उसकी पावर हो जाएगी टू एन। अब आगे देखिए, ई की पावर टू टी एक्स को मैं बाहर ले लिया, अब एन फैक्टोरियल वन की माइनस वन की पावर एन, ये सब तो एज इट इज है, टू की पावर टू एन से टू की पावर टू एन कैंसिल कर दिया और टी की पावर टू एन बच गया, ठीक है। ये था, ये इसने बाहर ले ही लिया। अब आगे देखो, माइनस टी स्क्वायर की पावर एन लिख सकते हैं हम इसको, यानी कि माइनस वन को अंदर ले गया और पूरे की पावर इसने लिख दी क्या, n, n divided by n factorial. अब देखो, अब इस समेशन को देखो, इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, तो इसके एक्सपेंशन को भी हम तो ई की पावर में रिप्रेजेंट कर ही सकते हैं ना। तो यहाँ पे एन की एक्स की जगह क्या है, माइनस टी स्क्वायर है, ठीक है। तो ई की पावर टू टी एक्स और ई की power minus t square and e की पावर ये चीज़ आ गई, यानी कि ये चीज़, ये कौन सी, ये वाली चीज़ इसके इक्वल आ गई, हमने प्रूव कर दी। अब आगे देखो, जनरेटिंग फॉर्मूला से जो एक्सपोनेंशियल है इसका into e raise to the power two t x, generating formula आप जानते हो, n is summation n is equal to zero to infinity h n x t raise to the power n and divided by n factorial, ठीक है। और आप क्या कर सकते हो, देखो इसने अब क्या कर दिया, ई की पावर टू टी एक्स को इसने इस एक्सपेंशन के फॉर्म में लिख दिया। हर जगह इसने देखो एक ही कंसेप्ट यूज किया हुआ है एक्सपेंशन का। अगर आपको ये समझ आ गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है देखो इनको सॉल्व करने में। अब आगे देखो, इसने एज इट इज लिखा इस चीज को, इसका इसने एक्सपेंशन जो इसने मेंशन किया हुआ ये लिख दिया और ये इसने एज इट इज लिखा। उसके बाद देखिए हम क्या करते हैं, उसके बाद दोनों साइड टी की पावर एन के कोफिशिएंट को कर दो क्या, इक्वेट। इस साइड तो टी की पावर एन का कोफिशिएंट है ये, और इस साइड टी की पावर एन का कोफिशिएंट है ये, ठीक है। तो इसका मतलब और हमें चाहिए क्या, एक साइड एच एन एक्स चाहिए, क्योंकि एच एन एक्स की वैल्यू निकालनी है ना, उसी को रिप्रेजेंट करना है। तो सिंपल सी बात है, एन फैक्टोरियल को दूसरी साइड ले जाओ, वहां से कट जाएगा, सीधा ये बच जाएगा बस, ठीक है। Two raise to the power n, x raise to the power n और अंदर वाला, ठीक है। ये था हमारा अनदर फॉर्मूला। और लास्ट आर्टिकल हमारा recurrence रिलेशंस। देखो recurrence रिलेशंस हमने पहले भी किए हैं और हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि recurrence रिलेशंस देखो समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, क्योंकि बहुत ही सिंपल है। बट फिर भी हम क्यों भूल जाते हैं एग्जाम्स के अंदर, क्योंकि हमें ना इनकी प्रैक्टिस करेंगे तभी हमें ये याद रहते हैं।
अगर हमें पता है कि इस स्टेप इसे स्टार्ट करना है, उसके बाद ये स्टेप करना है, उसके बाद ये स्टेप करना है तो आप रिजल्ट तक पहुँच सकते हैं। नहीं तो ना समझने वाली तो कोई बात नहीं होती है इनमें। समझ तो हमें आ जाते हैं, स्टेप्स ईजी होते हैं, बट उनको याद रखना पड़ता है आपको। और वो कब होगा? जब आप बार बार उनको लिख के देखेंगे, है ना। अब देखो recurrence relations है, चार recurrence relations हैं, मैं आपको प्रूफ बता देती हूँ। देखो अब ये देखो जनरेटिंग फंक्शन वाले फॉर्मूले से लिख दिया। आप थोड़ा स्पीडली चलते हैं क्योंकि सिंपल है, और जहाँ मुझे लगेगा कि प्रॉब्लम आ सकती है आपको, उनको हम अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे उन स्टेप्स को। ये हमने क्या लिखा, जनरेटिंग फॉर्मूला लिखा, फिर दोनों साइड एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया, टू एक्स टू टी साथ में आ जाएगा, ये एज it is है, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहा है तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ना, सिर्फ यहाँ ये यही एक्स का फंक्शन है तो यहाँ एच एन डैश एक्स आ गया। बाकी देखो अब इसने क्या किया, summation n is equal to zero to infinity, e को क्या कर दिया, एक्सपेंड कर दिया, ठीक है। अब इसको क्या लिख सकते हैं हम, टू, इसको एक्सपेंशन लगा दिया इसने यूजिंग वन, वन मतलब ये एक्सपेंड नहीं किया, सॉरी, मतलब इसकी फॉर्म में लिख दिया which is from generating formula, जहाँ जहाँ ये है वहाँ ये लिख दिया, और साथ में टू टी तो था ही, तो टू एज इट इज है, टी की पावर एन थी तो एक और थी ये, तो एन प्लस वन हो गई, और ये तो है ही एज इट इज. अब आगे देखिए, अब ये चीज़ तो है, इसने टू बाहर ले लिया, यानी कि इसको जस्ट रीअरेंज कर लिया। अब देखो इक्वेशन टू में भी रिटर्न एज इक्वेशन टू है ये, इसको कैसे लिख सकते हो, समेशन खोल के भी लिख सकते हो, समेशन खोल दिया, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, देखो अब देखो आपको चाहिए का, आपको क्या चाहिए कि टी की पावर एन का कोफिशिएंट क्या दिख रहा है आपको, एच एन डैश एक्स दिख रहा है ना, और आपको recurrence रिलेशन में भी तो एच एन डैश एक्स चाहिए, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड टी की पावर एन का जो कोफिशिएंट है उसको क्या कर देंगे, इक्वेट कर देंगे। यहाँ तो कोफिशिएंट आ जाएगा ये, यहाँ कोफिशिएंट क्या आएगा ये, इक्वल पुट कर दो, ठीक है। और देखो एन माइनस वन फैक्टोरियल है, ये एन फैक्टोरियल है, तो यहाँ सिर्फ एन बच जाएगा, रीअरेंज करके आपके पास ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है ना। था ना सिंपल, बिल्कुल सिंपल स्टेप्स हैं इनके। सेकंड क्या है, देखो सेकंड को भी आप कहाँ से शुरू करेंगे, जनरेटिंग फॉर्मूला से शुरू करेंगे। दोनों साइड वहाँ एक्स के रिस्पेक्ट में किया था, यहाँ टी के रिस्पेक्ट में कर देंगे डेरिवेटिव, वो करके फिर इसने क्या कर दिया, सिर्फ एक टर्म को खोल लिया, बाकी को समेशन की फॉर्म में ऐसे ही रहने दिया, ठीक है। फिर इसने क्या कर दिया, इसको ई की पावर टू एक्स यहाँ दोबारा फिर ये इस फॉर्म में इसने वो कर दिया कन्वर्ट। फिर फिर हम क्या करेंगे, इसको भी इसने क्या कर दिया, अलग अलग कर दिया, ठीक है। अलग अलग मतलब यहाँ टू एक्स था माइनस टू टी था, इसके साथ इसको अलग से लिख दिया और इसके साथ इसको अलग से लिख दिया, और ये है ही है, ठीक है। फिर वही काम करेंगे पीछे वाला, इनको खोल देंगे, इसको भी खोल देंगे, और दोनों साइड टी की पावर एन के कोफिशिएंट को क्या कर देंगे, इक्वल कर देंगे, ठीक है। तो भाई इसने क्या है, इक्वल कर दिया, रीअरेंज करके हमारा क्या आ गया, recurrence रिलेशन आ गया, ठीक है। जस्ट सिंपल सॉल्विंग करनी है आपको, सिंपल कैलकुलेशंस करनी है, कोई डिफिकल्ट स्टेप्स नहीं है इनके। अब आगे देखिए दो हो चुके हैं, दो रहते हैं हमारे। अब ये recurrence रिलेशन वन है, देखो एक दूसरे recurrence रिलेशन को भी यूज कर रहे हैं, एक दूसरे को भी। तो recurrence रिलेशन नंबर वन ये था, अब recurrence relation नंबर टू ये था, फाइव को फोर में से सब्ट्रैक्ट कर दो, थर्ड recurrence relation आ गया। मतलब अब ये मत सोचिएगा कि ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, एग्जाम में हमें दो ही तीन स्टेप्स तो लिखने हैं। नहीं, आपको पता है कि आपको पहले फर्स्ट अराइव करना पड़ेगा, फिर सेकंड अराइव करना पड़ेगा और फिर ये आएगा, तो ये तो बड़ा हो गया ना उनसे भी। अब आगे देखो, और फोर्थ क्या करेंगे हम, जनरेटिंग फॉर्मूला लिखा हमने, डिफ्रेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ये चीज़ आ गई। अब विद रिस्पेक्ट टू टी, पहले एक्स के रिस्पेक्ट में किया, फिर हम क्या करेंगे टी के रिस्पेक्ट में करेंगे, दोनों के रिस्पेक्ट में कर दिया। फिर इसने क्या कर दिया, वही काम कर दिया, जीरो वाली टर्म को तो ओपन कर दिया और समेशन एन से वन से शुरू कर दिया। हम भी कर देंगे, हमें क्या प्रॉब्लम है। फिर देखो ये चीज़ इसके इक्वल आ गई, ठीक है, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लीकेशन ही तो हो ही गई जीरो, तो ये जस्ट इसके इक्वल आ गया, ठीक है। फिर देखो सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस टी से, सेवन था ये वाला, ये वाली टर्म सेवन, ठीक है, एक्स माइनस टी से, तो ये चीज़ आ जाएगी। और एट को मल्टीप्लाई करेंगे टी से, ये इसको टी से, ये चीज़ आ जाएगी। अब इन दोनों से देखिए, अब इनमें से क्या किया इसने, इन दोनों से इसने क्या किया, एक्स माइनस टी और ये चीज़, ये क्या है देखो ध्यान से देखिए, इसकी राइट हैंड साइड है और ये क्या है, इसकी राइट हैंड साइड है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड तो दोनों की सेम है ना, तो राइट हैंड साइड को हम इक्वल पुट कर सकते हैं, वही कर दिया इसने। फिर इसने क्या किया, यहाँ एक्स माइनस टी था, एक्स के साथ अलग से ले लिया, टी के साथ अलग से ले लिया, हम भी ले देंगे। फिर देखो, फिर आपको पता आपको क्या करना है, टी की पावर एन के कोफिशिएंट्स को करना है कंपेयर करना है, इक्वल पुट करना है, उनको सॉल्व करना है, आपके पास फोर्थ recurrence relation आ जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे आर्टिकल्स, और recurrence relation की सॉल्विंग तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। अब जितना इनको करके देखेंगे उतना ही आपको क्लियरली समझ आएंगे और उतना ही आपको याद भी रहेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके एग्जाम्पल्स डिस्कस करेंगे। अगर आपको अच्छा लगा, समझ आया, तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। So keep learning and thanks for watching.